कि द्यूस्त्त ये तो हम सुब जानते हैं कि भारत को festival की country का जाता है यानि की तियोहारों का देश यहां बहुत बहुति ही भूंदाम से बहुत हार बहुत ही भूंधाम से मनाए जाते हैं तो कहते हूं कि तियोहारों की अपनी खुभ सूर्थी होती है क्योंकि इस इंत्योहारों के जरिये हम एक दूसरे से मिलते हैं मिठाईयां देते हैं एक दूसरे को टोकन ओफ लव जिसको हम कह सकते हैं और बदाते हैं कि आप हमारे लिए कितने इंपोर्टेंट हैं और खुशियों की हसी की मिठास जो है सब में बिखेरने की कोशिश करते हैं और यही आशा करते हैं इंत्योहारों के जरिए कि पूरा साल बारा महीने ऐसे ही मिठास और ऐसी सीजनल नहीं है जो आप 12 महीने चला सकते हैं वीडियो कौन तक देखेगा पसंद आए तो लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे हमारा चानल दा लाइक आउन का बटन जरूर दबाएएगा और हां कमेंन सेक्शन में लिखेगा कि किस तरह के वीडियो बिजनस को लेकर आपको आगे देखने हैं भारत में त्योहार शुरू होते ही लोग अलग तरह की मिठाईयां धूनना शुरू कर देते हैं हर कोई चाहता है कि वो अलग से अलग तरह की मिठाई अपने दोस्तों या रिश्टेदारों तक पहुंचाए इसका लाबा आज कल जो नई चीज प्रचलन जाता है और गिफ्ट पैक में भी अलग अलग ड्राइफूट सी पैक करके दिये जाते हैं ऐसी में चाहे त्योहार हो या शादी के मिठाई के डिपे इसलिए बिजनस काफी जोरो शोरो से चल रहा है इस बिजनस में प्रॉफिट कमाने का सरल तरीका है कि आप अपने प्रो प्रवंदन या करवा चौत को लेकर थाली का बिजनस भी कर सकते हैं इसमें आप पूजा सामगरी साथ में रख सकते हैं इसमें आप दिया पूरी पूजा सामगरी आधी के साथ पूरी थाली डिलिवरी करवा सकते हैं इसमें भी अलग-लग तरह की डिलिवरीस होती हैं जिस इस दिवाली गिफ्ट बिजनस शिरू कर सकते हैं, इसमें आप कुछ समय में ही जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं. आप गिफ्ट बना कर बेच सकते हैं और साथी दिवाली से जुड़े आइटम्स भी बेच सकते हैं. समर कैप आज कर समय ऐसा है कि बच्चे पहले की तरह गर्मी की चुटियों में अपने रिष्टेदारों के यहां नहीं जा पाते, पर पूरी चुटियों में बच्चों का घर बैठे रहना भी कोई पसंद नहीं करता. इसलिए समर के आप आज कर काफी लोग प्रिये हो रहे हैं. आप चाहें तो इसकी शुरुआत एक छोटी स्थर पर कर सकते हैं, आप इसमें बच्चों को अलग-लग तरह की एक्टिविटी करवा सकते हैं और अपनी कावलियत के हिसाब से बच्चों को किसी ना किसी चीज मे एंगेज कर सकते हैं. अगर आप इस बिजनस में अच्छी क्वालिटी दे रहे हैं और आप माता-पिता को ये यकीन दिला देते हैं कि उनके बच्चे आपके पास आगर वाकई कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे तो आप इसमें काफी मुनाफ़ा कमा सकते हैं और अगली ब आपका शहर ऐसा है जहां अकसर टूरिस्ट आते रहते हैं तो आप ये बिजनस शिरू कर सकते हैं आपको इसकी जानकारी है तो आप खुद से ही शिरूआत कर सकते हैं वरना आपको कुछ चीज़ें करनी होंगी जैसे टूर गाई ग्रुप्स बनाना, बेहतरीन लोगों को क राम पर रखना, शेहर के नुसार, लोगों को ट्रेनिंग देना, इस तरह से आप ये बिजनस शिरू कर सकते हैं ज़ादे मुनाफ़ा के लिए आप और् Zweakन के तरह दिए सकते हैं इवेंट प्लानिंग का बिजनस यूँ तो लगबग पूरी साल ही काम करता है पर फिर भी अगर आप इसमें पार्ट टाइंग इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से ये देख सकते हैं कि सबसे जादा शादी या इवेंट आपकी शहर में कब हो रहे हैं जैसे कि October North India में देखा गया है कि शादिया October से लेकर February या मार्च की शुरुआती समय तक होती हैं इसलिए आप इस समय वेडिंग प्लानिंग का बिजनस शुरू कर सकते हैं गरम कपड़ों का बिजनस ये बिजनस भी आपको काफी मुनाफ़ा देता है इसमें आप चाहें तो दूसरे देशों से भी कपड़े मंगा कर बेज सकते हैं इसके अलावा अगर आपके पास इतना बज़ट है तो आप गरम कपड़े बना भी सकते हैं और उसे अलग-लग ज चाहती का बिजनस ये भी एक अच्छा विकल्प है जो बरसात के मौसम में आप शिरू कर सकते हैं आप थोक में कम मुल्य पर माल एक चोटी सी दुकान में भर सकते हैं और फायदा कमा सकते हैं इस तरह से आप अपने बज़ट के हिसाब से चोटे या बड़े बिजनस की शि सकते हैं तो देर किस बात की है अच्छे से प्लानिंग करें और जल्दी अपना बिसनस शिरू करें तो दोस्तों देखी आपने की कैसे आप उसे सबनेत और बिजनस में बदल सकते हैं बस जरूरत है तो अच्छे नग की यानिस की और की की 30 मार्किर की और saadu दीजिए इजादत अपना ख्याल रखें ओके क्रेडिट बिजनेस ओके है